Welcome students, कैसे हैं आप सभी लोग। आपका अपने चैनल क्विक स्मार्ट टिप्स में बहुत बहुत स्वागत है। और आज की ये क्लास रीट वाले बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जो इस चैनल से जुड़े हुए थे और पेपर टू में साइंस की तैयारी कर रहे थे। देखिए, रीट वाले बच्चों के लिए ये समय बहुत ही इम्पोर्टेंट है और इस समय को आपको बहुत ही अच्छे से यूटिलाइज़ करना है। और आज की क्लास में हम एक मॉडल पेपर देखेंगे जिसमें हम तीस क्वेश्चन देखेंगे और मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि इस मॉडल पेपर में मैं लास्ट टाइम में आपको जितना भी इम्पोर्टेंट की पॉइंट्स हैं, लास्ट टाइम पे आपको क्या देखना चाहिए वो मैं पूरा बताने की कोशिश करूँगी साइंस के लिए, तो कोई भी बच्चा परेशान नहीं होगा। देखिए, युद्ध की तैयारी आप बहुत समय से कर रहे थे, वो एक अच्छी बात है, सभी कर रहे हैं, लेकिन लास्ट टाइम पर जो आपकी रणनीति है वो बहुत मैटर करती है और वही आपको युद्ध में विजय दिलाती है। तो इस समय आप अपनी तैयारी किस तरह से कर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये लास्ट टाइम की रणनीति होती है और यहाँ आपको बहुत ही समझ से काम करना होता है। चीज़ों को फैलाना नहीं है, इस समय चीज़ों को समेटना है। एक बात हमेशा याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा याद करने से अच्छा है कम चीज़ों को बार-बार याद कर लिया जाए, तो वहाँ भी सफलता बहुत अच्छी मिलती है। लास्ट टाइम पे हम क्या करते हैं, जहाँ से भी जो भी कंटेंट मिलता है एंड टाइम पर, वहाँ से हम कंटेंट देखना शुरू कर देते हैं, ये वीडियो वो वीडियो नहीं। इस समय जो पढ़ लिया अब तक उसको समराइज़ करो, देखो कि हमने जो प्रैक्टिस सेट करी या जो थ्योरी करी कहाँ हमारी गलती थी, क्या हमको चीज़ें ध्यान में रखनी है एग्ज़ाम टाइम पर। सारे सब्जेक्ट को अच्छे से लेके चलें, घबराना बिल्कुल नहीं है। और इस समय अपने जो जितना भी आपने पढ़ा है उसको सिर्फ समराइज़ करें, अपनी कमियां पहचानें और लास्ट टाइम में तो बहुत ही ज़्यादा आपको ध्यान रखना है अपनी हर कॉन्सेप्ट का, तो उन्हीं का रिवीजन करें, नई चीज़ें इस समय बिल्कुल ना देखें। लास्ट टाइम पर मेरी रिक्वेस्ट ये रहेगी कि एक बार आप साइंस के सारे प्रीवियस ईयर की जो मैंने एक वीडियो बनाई है वो ज़रूर देखें, उससे बहुत ज़्यादा हेल्प होगी एग्ज़ाम में और एक कॉन्फिडेंस जो है वो भी आपके अंदर बिल्ड होगा। मैंने फिर बोला, लास्ट टाइम की रणनीति ही विजय दिलाती है। तो अब आपको देखना है, देखिए आपको अपनी कमियां खुद पता हैं, तो लास्ट टाइम में देखें कि हम क्या चीज़ पढ़ें कि जो हमारा स्कोर है एग्ज़ाम में वो बहुत ही बढ़िया हो जाए। देखिए, आप अपने आप में जीनियस हैं, हर कैपेबिलिटी भगवान ने या गॉड ने आपको दी है, तो ये समय में आप ये ना सोचें कि मैं इससे कम हूँ, उसकी तैयारी ज़्यादा है, उसकी कम है। नहीं, जो आपने कर लिया अच्छा करा है, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखें। अपने आप को ही अगर डीमोटिवेट कर देंगे ना लास्ट टाइम में तो आप अच्छा स्कोर नहीं करेंगे। तो डीमोटिवेट तो बिल्कुल ना करना है, सबकी अपनी अपनी कैपेबिलिटी है, सब अपने अपने हिसाब से कर रहे हैं तैयारी, आपने अपने हिसाब से की है और जैसी आपने मेहनत की है वैसा फल आपको मिलेगा। ये बात आपको भी पता होगी और ये बात बेहतरीन तरीके से याद रखिए। मेहनत अगर लगन, मतलब मेहनत अगर दिल से की थी ना, तो जो सफलता भी होगी ना वो भी बिल्कुल शानदार ही होगी। तो बस अपने आप को इस टाइम बिल्कुल पॉजिटिव रखें। जो पढ़ लिया है वो अच्छा पढ़ा है आपने, कोई चीज़ गलत नहीं पढ़ी है। अब बस आप एक अच्छी सी रणनीति बनाएं, लास्ट टाइम में अपने दिमाग को बिल्कुल अच्छा रखें, काम रखें और बस पेपर को अपना अच्छे से देकर आएँ। ये जो मॉडल पेपर है ये आपको बहुत हेल्प करने वाला है साइंस में। अभी भी लास्ट टाइम में जो बच्चे कुछ की पॉइंट्स देखना चाहते हैं या देखना चाहते हैं कि किस टॉपिक को बेसिकली लास्ट टाइम में भी हमें एक बार और रिवाइज करना है। देखिए यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है, तीस क्वेश्चन हम देखेंगे। पहला क्वेश्चन हम देखते हैं क्या पूछा गया, DOTS is a short form of. तो यहाँ पर पिछली बार एग्जाम में डॉट्स की फुल फॉर्म पूछी गई थी, तो इस बार हो सकता है ये पूछ लिया जाए कि ये जो डॉट्स है वो किससे रिलेटेड है। पहली बात तो इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, directly observed treatment short course. ये फुल फॉर्म पिछली बार पूछी गई थी रीट में, directly observed treatment short course. ये रिलेटेड है किससे, ये हमको बताना है, इस बार पूछ सकता है इस तरह से। ये डब्ल्यू एच ओ द्वारा चलाया गया एक प्रोग्राम है। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब हुई है, सात अप्रैल आप 1948, ये बात भी आप अच्छे से याद रख सकते हैं। और सात अप्रैल को ही इसी वजह से हमारा स्वास्थ्य दिवस जो है वो भी मनाया जाता है। तो ये जो डॉट्स डिजीज़ है वो किससे संबंधित है, वो आपकी टीबी से संबंधित है, ट्यूबरक्लोसिस से संबंधित है, जिसे हम हिंदी में क्षय रोग भी बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना है। यहाँ पर ये चारों पॉइंट ही इंपॉर्टेंट है, पूरे चांसेस हैं यहाँ से कोई क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाए। कॉलेरा जिसे हम हैजा बोलते हैं, ये किससे होती है, ये विवियो कॉलरी नामक बैक्टीरिया से होती है। किससे होती है, विवियो कॉलरी नामक बैक्टीरिया से होती है। अगर एग्जाम में पूछ लिया जाए टाइफाइड किससे होता है तो वो भी आपको पता होना चाहिए, सैल्मोनेला टाइफी से आपको टाइफाइड होता है और मलेरिया जो है वो प्रोटोजोआ से होता है। एक एक पॉइंट लास्ट टाइम में जो मैं बोल रही हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको अच्छे से याद रखेंगे। Luteinizing hormone is secreted by, पिछली बार इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आया था, तो इस बार ये पूछ सकता है कि ये जो ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन है ये कौन सीक्रेट करता है, तो ये हमारा पिट्यूटरी ग्लैंड जो है वो सीक्रेट करता है। तो जितने भी ग्लैंड हैं उनको अच्छे से याद रखेंगे। पिट्यूटरी ग्लैंड से ही आपका ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन जिसे हम एलएच बोलते हैं ये सीक्रेट होता है। ये हमारी मास्टर ग्रंथि होती है और मास्टर ऑफ मास्टर ग्रंथि किसको बोलते हैं, वो हाइपोथैलेमस को बोलते हैं। ये बात भी अच्छे से याद रखेंगे। जो ग्रोथ रिलेटेड हार्मोन है वो भी पिट्यूटरी ग्लैंड ही रिलीज करता है और जितने भी ज़्यादातर अदर हार्मोन्स हैं उनको जो सीक्रेट होना है वो भी कौन देखता है, आपका पिट्यूटरी ग्लैंड ही देखता है। तो ये ग्रंथि बहुत इंपॉर्टेंट है, मस्तिष्क की मटर के बराबर होती है, सबसे छोटी ग्रंथि होती है पिट्यूटरी ग्रंथि। उसके बाद एड्रिनल ग्लैंड जो कि हमारी किडनी के ऊपर होता है, जो हमारा स्ट्रेस वगैरह है उसको कंट्रोल करने में जो हमारे जो स्ट्रेस होता है, गुस्सा आता है, वहाँ पर एड्रिनल ग्लैंड जो है वो हार्मोन सीक्रेट करता है। थायराइड ग्लैंड तो आपके गले में होता है, थायरॉक्सिन है ना, ये आयोडीन से रिलेटेड संबंधित होता है, ये भी आपको अच्छे से याद रखना है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल सही है। Who discovered penicillin, देखिए क्वेश्चन आपको ऐसा लगेगा कि ये ईजी है, लेकिन यही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। इनके जो पॉइंट्स हैं अदर जो मैं आपको बता रही हूँ वो इंपॉर्टेंट है, उनसे रिलेट करते हुए क्वेश्चन पूछेगा। जैसे ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन का क्वेश्चन था तो इस बार यही पूछ लेगा किस ग्लैंड से, पिट्यूटरी ग्लैंड से। पेनिसिलिन की खोज किसने की है? देखिए पेनिसिलिन की खोज जो है वो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की है, ये तो पता है, लेकिन पेनिसिलिन की जो खोज की थी वो किससे की थी, वो क्या था? वो मोल्ड था, जो फंगाई है उससे जो है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने आपकी जो पेनिसिलिन नामक दवाई है उसकी खोज की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। अब बचे हुए तीन ऑप्शन भी याद रखने हैं, इस बार एग्जामिनर इन तीन ऑप्शन से क्वेश्चन पूछ, पूछ सकता है। एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीके स्मॉल पॉक्स टीके की खोज की थी। रॉबर्ट हुक ने, रॉबर्ट हुक ने किसके बारे में बताया? आपका सेल के बारे में, कोशिका के बारे में रॉबर्ट हुक ने बताया। और जो रॉबर्ट कॉच हैं उन्होंने जो एंथ्रेक्स नामक रोग होता है बैक्टीरिया से, एंथ्रेक्स बैक्टीरिया की जो खोज है वो रॉबर्ट कॉच ने ही की थी। और जो टाइफाइड और आपका कोलेरा, सॉरी टाइफाइड नहीं, कोलेरा और टीबी का जो बैक्टीरिया है उसकी खोज भी किसने की थी? रॉबर्ट कोच ने ही की थी। ये पॉइंट्स भी आप अच्छे से याद रखेंगे। देखिए पैडागोजी के लिए मैं यही बोलूँगी लास्ट टाइम पे, जो प्रीवियस ईयर रीट की वीडियो है जिसमें सारे कवर हैं, तो उसमें जितने भी पैडागोजी के क्वेश्चन हैं वो ज़रूर देखें, उनको जो मैंने अच्छे से समझाया है वो ज़रूर देखें, वहाँ से क्वेश्चन अच्छे खासे आपके फंसेंगे। Out of the following which teaching method give importance to the mental conclusion, निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षण विधि मानसिक निष्कर्षों को महत्व प्रदान करती है? तो सीधा सा आंसर होगा आपका प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड। एक क्वेश्चन प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड से आना ही आना है, तो प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड जो पॉइंट है ये बहुत पॉजिटिव पॉइंट है। अगर ऑप्शन में मिलता है और आपको कुछ समझ नहीं आ रहा तो प्रॉब्लम सॉल्विंग वहाँ पर आप टिक कर सकते हैं। ये मैंने आपको एंड टाइम के लिए बता दिया है। तो प्रॉब्लम सॉल्विंग को लेकर रीट ने बार बार क्वेश्चन पूछे हैं। जो भी आप देखिए प्रॉब्लम है, मेंटल रिलेटेड प्रॉब्लम थी, उसमें फाइनली क्या निकलता है, एक निष्कर्ष निकलता है। आप कल्पना करते हैं, कल्पना के बाद उस कल्पना का परीक्षण करते हैं और एक आप कंक्लूजन पर पहुँच जाते हैं, तो वो प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड ही होता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल सही होगा, समस्या समाधान विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन जो रीट में पूछा गया था, who is the father of biology, तो ये तो सभी को पता है। जब भी बायोलॉजी की हम जीव विज्ञान की बात करते हैं तो एक ही व्यक्ति हमारे दिमाग में आता है, वो है अरस्तु। तो इस बार जरूरी थोड़ी ये पूछेगा, इससे रिलेट करता हुआ क्या पूछ लेगा आपसे, जियोलॉजी के फादर कौन है, ठीक है, जियोलॉजी के फादर कौन है, तो भैया जियोलॉजी के फादर भी आपके अरस्तु ही हैं। अब अगर आपसे पूछ ले कि बॉटनी के फादर कौन है, ठीक है, जो प्लांट, प्लांट से संबंधित विज्ञान है बॉटनी, उसके फादर कौन है, तो वहाँ पर आप थियोफ्रेस्टक, थियोफ्रेस्टस जो है वो टिक करेंगे। तो ऑप्शन नंबर सी कब सही होगा, जब क्वेश्चन में पूछा जाएगा क्या बॉटनी। लेकिन अगर जियोलॉजी और बायोलॉजी की बात करेगा तो अरस्तु ही होगा, और अगर बॉटनी की बात करेगा तो थियोफ्रेस्टस वहाँ पर आप टिक कर देंगे। ये बहुत ही की इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो मैं आपको लास्ट टाइम में बता रही हूँ। चार्ल्स डार्विन ने आपका जो इवोल्यूशन है उसके बारे में बताया था, ये भी आपको अच्छे से याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा फ्रेम कर कर आपसे इस बार रीट में पूछ सकता है। <clears throat> जो वेलोसिटी है, जो वेग है ध्वनि का एयर में, देखिए ध्वनि से क्वेश्चन आ सकता है, साउंड से आपको याद रखना है, तीन तरह की साउंड है, इंफ्रासोनिक, अल्ट्रासोनिक और ऑडिएबल। इंफ्रासोनिक वो है जो 20 हर्ट्ज से कम है, जो आपके एलिफेंट वगैरह जो हैं वो सुन लेते हैं, और अर्थक्वेक में जब आने वाला होता है तो इंफ्रासोनिक ही वेव्स होती हैं। तो उसके बाद फिर ऑडिएबल आ गए जो हम सुनते हैं 20 से बीस हज़ार हर्ट्ज़ की। अल्ट्रासोनिक जो मेडि-, मेडिकल वगैरह में यूज़ होती हैं, चमगादड़ वगैरह जो होती है वो अल्ट्रासोनिक साउंड जो है वो वहाँ पर रिलीज़ करती है, और वहाँ पर क्या होता है वो बड़े आसानी से अपना जो खाना होता है, भोजन होता है, उसको पकड़ लेती है। तो अल्ट्रासोनिक तरंगे जो होती हैं उनकी जो फ्रिक्वेंसी है वो बीस हज़ार हर्ट्ज से ऊपर होती है। साउंड में याद रखना, साउंड कैसी होती है आपकी, लॉन्गिट्यूडनल कैसी है, अनुदैर्ध्य तरंग है, ये भी आपको अच्छे से पता होना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो साउंड के बारे में मैंने कुछ ये की पॉइंट्स बताए हैं, ये आप बिल्कुल अच्छे से याद रखेंगे। तो साउंड की जो वेलोसिटी है एयर में वो 332 मीटर पर सेकंड बताई। यहाँ पर क्वेश्चन ये पूछना चाह रहा है कि अगर मैं प्रेशर को डबल कर दूँ तो बताइए वेलोसिटी ऑफ साउंड पर, ध्वनि के वेग पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो ये याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, थोड़ा फ्रेम कर कर पूछ सकता है कि अगर प्रेशर डबल होता है तो याद रखेंगे साउंड पर, एयर की साउंड पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, वो अभी भी 332 मीटर पर सेकंड ही रहने वाली है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोनार से संबंधित क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में, ध्यान रखेंगे। सोनार का किस लिए यूज़ किया जाता है, measuring distance, direction and velocity of object in water. जल में स्थित पिंडों की दूरी, दिशा और चाल मापने के लिए होता है। इस बार क्वेश्चन ऐसे दे देगा कि सोनार का यूज़ किस में करते हैं, दूरी, दूसरा ऑप्शन दे देगा दिशा, तीसरा ऑप्शन दे देगा चाल और चौथा ऑप्शन दे देगा इनमें से सभी। तो इनमें से सभी वहाँ पर आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये तीनों चीज़ों को, दूरी, दिशा और चाल को मापने के लिए सोनार जो है यूज़ किया जाता है। एक क्वेश्चन और क्या बनेगा सोनार से कि सोनार में कौन सी तरंगे यूज होती हैं, तो सोनार में आपकी अल्ट्रासोनिक तरंगे ही यूज होती हैं। फिर एक क्वेश्चन और बनेगा कि सोनार की फुल फॉर्म क्या है, तो ये साउंड नेविगेशन रेंजिंग जो है वो सोनार की फुल फॉर्म है। तो तीन क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं, ये पॉइंट आप अच्छे से याद रखेंगे लास्ट टाइम पे। Whose last step is remedial teaching, उपचारात्मक शिक्षण का अंतिम चरण क्या है, तो याद रखेंगे डायग्नोस्टिक टीचिंग जो है, निदानात्मक समस्या का पता लगाकर, ठीक है, उसका निदान करना ही डायग्नोस्टिक टीचिंग ही जो है वो उपचारात्मक शिक्षण का अंतिम चरण है। तो ये डायग्नोस और रेमेडियल दोनों एक दूसरे से रिलेट करेंगे तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। न, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine, communicable disease cholera is caused by. यहाँ से तो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, कोलेरा कोलेरा तो ये याद रखेंगे। एक तो ये बैक्टीरिया से होता है, कौन से बैक्टीरिया से होता है, विब्रियो कॉलेरी नामक बैक्टीरिया से आपको होता है क्या, कॉलेरा। ये कम्युनिकेबल डिजीज़ है, जो संक्रामक रोग होते हैं वो या तो किसी व्यक्ति के माध्यम से या हवा के माध्यम से, मतलब किसी जानवर के माध्यम, किसी भी किसी भी माध्यम से एक पर्सन से दूसरे पर्सन में कोई भी डिजीज़ अगर वो जा रही है तो वो कम्युनिकेबल डिजीज़ है। नॉन कम्युनिकेबल कौन सी है? जो किसी भी पर्सन में नहीं जा रही, जैसे कैंसर वगैरह हो गया, डायबिटीज़ हो गई, कोई हार्ट से रिलेटेड डिजीज़ हो गई, वो नॉन कम्युनिकेबल है, वो किसी भी माध्यम से एक पर्सन से दूसरे पर्सन में नहीं जा सकती। तो कॉलेरा जो है वो विब्रियो कॉलरी, लेपरी, देखो माइकोबैक्टीरियम लेपरी से क्या होता है, कुष्ठ रोग, जो लेपरी होता है उससे होता है, माइक्रोबैक्टीरियम लेपरी से आपका जो कुष्ठ रोग होता है वो हो जाता है। माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस से तो बताया टीबी होता है। ये भी आपको अच्छे से याद रखना है। सारे पॉइंट जो मैं बोल रही हूँ ये सारे पॉइंट्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। The transformation of larva into the adult frog is known as metamorphosis. तो इस बार क्वेश्चन यही पूछ लेगा, मेंढक के लार्वा का वयस्क में जो रूपांतरण होता है उसको हम क्या बोलते हैं, चार ऑप्शन देके पूछ लेगा, तो याद रखेंगे उसको हम कायांतरण बोलते हैं, मेटामॉर्फोसिस बोलते हैं। और ये जो मेटामॉर्फोसिस है ये किससे रेगुलेट होती है, कौन से हार्मोन की वहाँ पर ज़रूरत होती है पानी में, तभी जो है वो फ्रॉग जो है, जो सॉरी लार्वा है वो एडल्ट फ्रॉग बनेगा, तो वहाँ पर थायरॉक्सिन आयोडीन होना ज़रूरी है, तो थायरॉक्सिन हार्मोन होना ज़रूरी है, तभी जो है वो आपका लार्वा एडल्ट में कन्वर्ट होगा। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही है। ये प्रीवियस ईयर से रिलेट करते हुए ही मैं क्वेश्चन आपको बता रही हूँ, थोड़ा सा घुमा के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और ये मॉडल पेपर आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। Next question, question number eleven, which of the following method is not child centred method, जिसमें बच्चा केंद्र में नहीं होता है वो कौन सा मेथड है? सीधा सा हो जाएगा लेक्चर मेथड। लेक्चर मेथड जब भी टीचर आपने देखा होगा कोई कहानी वगैरह सुनाते हैं तो बच्चे कहीं और ही चले जाते हैं, तो लेक्चर मेथड ऐसा होता है जिसमें बच्चा चाइल्ड सेंटर में नहीं होता, टीचर ही बोल रहा होता है, तो वहाँ पर टीचर ही सेंटर में, बच्चा सेंटर में नहीं है। और वैसे भी आप याद रखेंगे साइंस के पर्सपेक्टिव में लेक्चर मेथड बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, प्रोजेक्ट मेथड बहुत बढ़िया माना गया है और लेबोरेटरी मेथड भी अच्छा माना गया है। डेमोन्स्ट्रेशन मेथड में भी टीचर पहले डेमो करके दिखाता है और फिर एक्सप्लेन करता है। तो सबसे बेस्ट यहाँ पर साइंस में प्रोजेक्ट मेथड को ही या फिर एक्टिविटी, जितने भी एक्टिविटी बेस्ड मेथड हैं वो साइंस में बहुत अच्छे हैं और वो सब चाइल्ड सेंटर ही होते हैं, बच्चा वहाँ पर केंद्र में होता है, ये आप अच्छे से याद रखेंगे। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर, सॉरी कौन सा नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अब यहाँ से आपको क्या पॉइंट याद रखना है, क्वेश्चन में याद रखिएगा नोट शब्द, ये नहीं वाली गलती बड़ी कॉमन गलती है। क्वेश्चन को बच्चा बहुत ध्यान से पढ़ना है, दो बार पढ़िए, दो बार ऑप्शन देखिए, क्योंकि आपने बहुत मेहनत करी है। देखिए जो नहीं आता वो नहीं हुआ, कोई गड़बड़ नहीं, लेकिन जो आता है अगर वो गलत हुआ तो उसका दुख सबसे ज़्यादा होता है, तो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। नहीं वाले पॉइंट एग्जाम में प्लीज़ ध्यान रखिएगा। आपने बहुत मेहनत करी है तो वो मेहनत को मैंने फिर से बोला सही तरीके से यूज़ करना है, घबराना नहीं है, ध्यान से क्वेश्चनों को पढ़ना है।
Which of the following is not a demerit of project method, यहाँ पर भी नॉट शब्द आ गया तो ये चीज़ याद रखनी है। निम्न में से कौन सा जो प्रोजेक्ट पद्धति का दोष नहीं है। देखिए प्रोजेक्ट पद्धति जो है वो एक लंबा प्रोसीजर होता है, कॉस्टली मेथड भी हो जाता है, क्योंकि बच्चों को जब प्रोजेक्ट कराए जाते हैं तो उसमें बच्चे नए नए सामान खरीदते हैं ना। आपने देखा होगा जब आपको कोई प्रोजेक्ट दिया जाता था आप चार्ट पेपर खरीदते हैं, फेविकोल खरीदते हैं, बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर खरीदते हैं, तो थोड़ा सा कॉस्टली मेथड हो जाता है, तो ये तो इसकी एक डीमेरिट है। टीचिंग हजार्ड एंड डिसकंटिन्यूस, शिक्षण अपूर्ण और विश्रृंखलन हो जाता है। यहाँ पर क्यों प्रोजेक्ट मेथड में क्या होता है, थोड़ा गैप गैप हो जाता है, बच्चे कुछ कर रहे हैं कुछ नहीं कर रहे, तो थोड़ी सी एक यहाँ पर टीचिंग हजार्डस होता है और थोड़ा सा डिसकंटिन्यूस जो है ये हो जाता है, ये बात भी सही है। अवेलेबिलिटी ऑफ रेफरेंस बुक, आपने कोई प्रोजेक्ट वर्क दिया तो बच्चे खुद से ना करके क्या करेंगे, जो नेट पर रेफरेंस बुक है या अदर बुक है वहाँ से डिट्टो कॉपी कर लेते हैं, तो ये भी एक इसका डीमेरिट है। लेकिन related to with real life, ये इसका कोई डीमेरिट नहीं है, वास्तविक जीवन से संबंधित ये रखता है, तो ये इसका डीमेरिट नहीं है। ऑप्शन नंबर डी इंपॉर्टेंट है और साइंस में हम बच्चों को वास्तविक जीवन से ही जोड़ते हैं, इसलिए प्रोजेक्ट मेथड वहाँ पर बहुत ही अच्छा होता है, तो ये इसके डीमेरिट नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the system affected by AIDS disease is, AIDS जो बीमारी है उससे प्रभावित होने वाला तंत्र कौन सा है, ये तो क्वेश्चन पूछा गया। इस बार एग्जाम में पूछ लेगा क्या एड्स की फुल फॉर्म क्या है, एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, ये एड्स की फुल फॉर्म है। इसके लिए कौन सा परीक्षण होता है, एलिसा परीक्षण होता है, और ये हमारा इफेक्ट करता है इम्यून सिस्टम, ये भी आप अच्छे से याद रखेंगे। तो यहाँ पर आंसर तो आपका ऑप्शन नंबर डी है, ये हमारा इम्यून सिस्टम को इफेक्ट करता है। एड्स से ग्रसित व्यक्ति बार बार बीमार होता है, उसका इम्यून सिस्टम बहुत ही वीक हो जाता है, ये हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को इफेक्ट नहीं करता, ये भी आप याद रखेंगे। हमारे नर्वस सिस्टम को इफेक्ट करता है, ये भी हम याद रखेंगे। तो मोस्टली यहाँ पर जो मुख्यतः जो इफेक्ट करता है वो तो आपका इम्यून सिस्टम ही है। ये आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी, एड्स की फुल फॉर्म, एड्स के लिए कौन सा परीक्षण, ये भी मैंने आपको बताया एलिसा, तो ये पॉइंट्स भी अलग से आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, जो कि पेडागॉजी का क्वेश्चन है। यहाँ पर बताना है कि कौन सा कथन सही नहीं है। देखिए एम्स और ऑब्जेक्टिव के बारे में पूछ रहा है, तो ये दोनों सही कैसे हो सकते हैं, ये दोनों तो गलत ही होंगे, एक एक जैसे नहीं हो सकते। और यहाँ पर बोल रहा है कि एम्स और ऑब्जेक्टिव एक हैं, दोनों समान है, नहीं, अगर समान होते तो ये सारे ऑप्शन में पूछता ही नहीं कि एम क्या है ऑब्जेक्टिव क्या है। एम क्या है, जब आप कोई चीज़ पाने की होप, किसी भी चीज़ को अचीव करने की, वो एम है, उसको पाने के लिए आपने जो एक्शन किया वो आपका ऑब्जेक्टिव है। तो यहाँ पर ये दोनों अलग होते हैं और ये बोल रहा है सेम है, तो ये यहाँ पर गलत है। बाकी objective can be achieve by school programme, प्राप्य उद्देश्य विद्यालय कार्यक्रम द्वारा प्राप्त किए जा सकते हैं, बिल्कुल सही। केवल विद्यालय कार्यक्रम द्वारा उद्देश्य प्राप्त नहीं कर सकते, ये बात भी सही है, खाली विद्यालय से थोड़ी हो जाएंगे, और भी चीज़ें हैं। Aims are directive in the educational programme, शिक्षा कार्यक्रम में उद्देश्य दिशा निर्देशन का कार्य करते हैं, बिल्कुल ये बात भी सही है। तो यहाँ पर जो गलत था वो ऑप्शन डी ही यहाँ पर गलत था। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मायोपिया और हाइपरमाइट्रोपिया पूछ सकता है। तो मायोपिया में याद रखेंगे निकट दृष्टि दोष, हाइपरमाइट्रोपिया दूर दृष्टि दोष। निकट दृष्टि दोष का मतलब क्या है, देखिए समझिएगा, निकट दृष्टि दोष का मतलब होता है निकट का तो दिखता है, दूर का नहीं दिखता। याद रखिएगा ये इनके शब्द हैं, बोलेगा निकट दृष्टि तो याद रखेंगे उल्टी चीज हो रही है, निकट का दिख रहा है दूर का नहीं दिखेगा। हाइपरमेट्रोपिया दूर दृष्टि दोष, दूर का दिखेगा पास का नहीं दिखेगा।
इसमें आपका क्या यूज़ करते हैं, कॉनकेव लेंस, और हाइपरमेट्रोपिया में क्या यूज़ करते हैं, कॉन्वेक्स लेंस। याद रखेंगे जो छोटा शब्द है उसमें बड़ा वाला कॉनकेव, कॉनकेव लेंस यूज़ होगा, जो बड़ा शब्द है उसमें छोटा वाला कॉन्वेक्स, क्योंकि कॉन्वेक्स की स्पेलिंग में पाँच, पाँच शब्द हैं, ठीक है, सॉरी छः शब्द हैं, और जो कॉन्वेक्स की स्पेलिंग, कॉनकेव की स्पेलिंग है वहाँ पर सात शब्द हैं। तो ऐसे आप याद रख सकते हैं, मायोपिया छोटा है तो वहाँ पर बड़ा वाला कॉनकेव लेंस, हाइपरमेट्रोपिया बड़ा है तो वहाँ पर छः शब्द वाला कॉन्वेक्स लेंस। इस तरह से आप कभी नहीं भूलेंगे। तो ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल सही है। Next question, the number of joule contained in one kilo watt hour, most most important question है, याद रखेंगे। क्या आंसर होगा यहाँ पर, सीधा सा याद रखेंगे, thirty six into ten to the power five joule या फिर three point six into ten to the power six joule, दोनों यहाँ पर सही होते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही है और ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और याद रखेंगे जूल जो है वो हमारी किसकी इकाई होती है, कार्य और ऊर्जा, वर्क और एनर्जी दोनों की इकाई होती है, स्टैंडर्ड यूनिट होता है आपका जूल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, digestive enzymes are found in, ये जो पाचन एंजाइम्स हैं ये कहाँ पाए जाते हैं। एक क्वेश्चन सेल से आने की बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, तो जो सेल है, कोशिका है, उसके बारे में अच्छे से पढ़ लीजिएगा, लास्ट टाइम में एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा आपको। तो डाइजेस्टिव एंजाइम्स जो हैं वो कहाँ मिलते हैं, वो आपके लाइसोसोम में मिलते हैं। यहाँ पर ही यही हमारी कोशिका का सफाई का कार्य भी कौन करता है, लाइसोसोम ही करता है। ये बात भी आप अच्छे से याद रखेंगे। ये जो सेल वाल होती है, कोशिका भित्ति होती है, ये एनिमल सेल में नहीं होती, ये प्लांट सेल में ही पाई जाती है। उनको रिजिडिटी प्रोवाइड करती है ताकि वो आंधी तूफान में भी खड़े रहें। तो ये सेल वाल जो है वो आपकी प्लांट सेल में होगी, एनिमल सेल में नहीं होगी, ये बात भी आप याद रखेंगे। माइटोकॉन्ड्रिया एनर्जी पावर हाउस, ये याद रखेंगे, एटीपी का संबंध माइटोकॉन्ड्रिया से है। क्रिस्टी किसमें फाउंड होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में फाउंड होता है। ये सारे पॉइंट माइटोकॉन्ड्रिया से संबंधित है। बाकी आपका राइसोसोम, रा, राइबोसोम जो होते हैं वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में पाए जाते हैं, प्रोटीन के सिंथेसाइज में काम आ, आते हैं, ठीक है। गोल्जी इकाई क्या करती है, जो भी प्रोटीन सिंथेसाइज होकर आया है उसको क्या करेगी, पैकेट की फॉर्म में रिसीव करेगी और अदर अदर सब्सटेंस में पहुंचाएगी। इस तरह से आप एक बार कोशिका के जो कंपोनेंट्स हैं उसको ज़रूर देख कर जाइएगा, यहाँ से क्वेश्चन बनने का पूरा आपका चांस है। तो यहाँ पर जो आंसर था वो था आपका option number C, lysosomes. Next question है, if we put camphor in an open container. देखिए एक क्वेश्चन आपका पूरा चांसेस है सेपरेशन ऑफ सब्सटेंसेस से देखने को मिले। अगर अभी तक नहीं पढ़ा कि पदार्थों का पृथक्करण कैसे होता है तो प्लेलिस्ट में जाएंगे, सीधी सी एक प्लेलिस्ट दिखेगी रीट की, उसमें एक चैप्टर पढ़ाया है या फिर आई बटन में लिंक आ रहा होगा सेपरेशन ऑफ सब्सटेंसेस का, तो वो वीडियो अगर अभी तक नहीं देखी तो उसको लास्ट टाइम पे ज़रूर देखें। एक क्वेश्चन हो सकता है वहाँ से आपका पुट हो जाए। If we put camphor in an open container its amount keep on decreasing due to the phenomenon of, ठीक है, अगर हम खुले में जो कपूर है उसको रखते हैं तो वो घटना शुरू कर देता है, उसकी मात्रा घटती है किसकी वजह से, क्योंकि वो डायरेक्ट सॉलिड से गैस बन जाता है, लिक्विड फेज तो वहाँ पर आता ही नहीं है, और उसी को हम क्या बोलते हैं, सब्लिमेशन बोलते हैं, ऊर्ध्वपातन बोलते हैं। ये बात आप अच्छे से याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है सब्लिमेशन, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एंगस्ट्रॉम क्या मापता है? एक आपका ऐसा यूनिट से क्वेश्चन मिल सकता है, तो ऐसा यूनिट अच्छे से देख कर जाएँ। ये आपका क्या नापता है? तरंग दैर्ध्य, है ना, जिसे हम लैम्डा से रिप्रेजेंट करते हैं या ए नॉट इस तरह से। तो ये जो एंगस्ट्रॉम होती है ये किसको मेजर करता है? ये वेवलेंथ को मेजर करता है, तरंग दैर्ध्य को मेजर करता है। और याद रखेंगे जो एक एंगस्ट्रॉम होता है ये जो होता है वो किसके बराबर होता है? Ten to the power minus nine metre के बराबर होता है। ये बात भी आप बिल्कुल अच्छे से याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन मैंने फिर से ऐड किया है और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फॉर्मूला बताना है वॉशिंग सोडा का, धावक सोडा का फॉर्मूला क्या होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं? Sodium carbonate. N A two C N A sorry sodium का तो क्या होगा? N A, N A two C O three sodium carbonate, जिसे हम धावक सोडा, वॉशिंग सोडा बोलते हैं। तो ऑप्शन डी यहाँ पर आंसर है। N A H C O three sodium bicarbonate भी याद रखना है, ये भी पूछा जा सकता है। Sodium chloride N A C L भी पूछा जा सकता है। और ये याद रखेंगे C A S O four calcium sulphate. और ये जब भी इस तरह से आ जाए, यहाँ पर बाई है ना, ये लग के एच टू ओ मिल जाए तो ये प्लास्टर ऑफ पेरिस का है। लेकिन अगर इस तरह से आ जाए C A S O four two H two O तो वो आपका जिप्सम का है। ये भी अच्छे से याद रखेंगे, फॉर्मूला जिप्सम का ये होता है। ये वाला फॉर्मूला प्लास्टर ऑफ पेरिस का है, ये आपका सोडियम कार्बोनेट का है, ये सोडियम बायो बाइकार्बोनेट का है और एन ए सी एल तो आपका सोडियम क्लोराइड होता है। ये आप अच्छे से याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी वस्तु की चाल दुगनी कर दी जाए, गति जो है उस चल वस्तु की दुगनी कर दी जाए तो उसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी? दो फॉर्मूले याद रखेंगे लास्ट टाइम में कि जो काइनेटिक एनर्जी होती है वो हाफ एम वी स्क्वायर होती है। फॉर्मूला आ जाए तो मतलब कोई क्वेश्चन आ जाए तो फॉर्मूले में पुट करके आप बता सकते हैं। यहाँ पर जो वेग है वो दुगना कर दिया गया है, मतलब अगर वेग पहले एक था तो एक का स्क्वायर तो एक ही रहेगा, तो काइनेटिक एनर्जी गतिज ऊर्जा वहाँ पर एक थी, लेकिन अब वेग को दुगना कर दिया है, दो कर दिया है और दो का स्क्वायर करेंगे तो चार हो जाएगा, तो काइनेटिक गतिज ऊर्जा वहाँ पर कितनी हो जाएगी? चौगुनी हो जाएगी, याद रखेंगे। और काइनेटिक एनर्जी और जो मास है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, जितना मास जितना द्रव्यमान बढ़ेगा उतनी ही काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, और वेलोसिटी में तो स्क्वायर से बढ़ेगी आपकी क्या काइनेटिक एनर्जी। तो वेलोसिटी जब वेग दुगना हुआ तो काइनेटिक एनर्जी आपकी चार गुनी हो गई, ये बात भी आप अच्छे से याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक क्या होता है? मैग्नेटिक फील्ड का यूनिट हमको बताना है, इसका यूनिट टेस्ला होता है और सीजीएस में क्या होता है, इसका यूनिट गॉस होता है। तो यहाँ पर आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी गॉस। एक पॉइंट आप याद रखेंगे, एक टेस्ला किसके बराबर होता है? Ten to the power four gauss के बराबर होता है। नेक्स्ट पॉइंट जो याद रखना है, एक joule ten to the power seven erg के बराबर होता है। और ये जूल किसका मात्रक होता है? ये आपका कार्य का मात्रक होता है। तो अगर क्वेश्चन आ जाए अर्ग किसका मात्रक है तो वो आपका कार्य का मात्रक हो जाएगा।
और एक joule ten to the power seven erg के बराबर हो, बराबर होता है। एक न्यूटन पूछ ले तो एक न्यूटन आपका ten to the power five dyne के बराबर होता है और न्यूटन तो आपको पता है किसका मात्रक है, फोर्स का मात्रक है, बल का मात्रक है। तो एक newton ten to the power five dyne के बराबर होता है। तो डाइन भी जो है वो आपका कार्य, सॉरी कार्य नहीं, बल, बल का ही मात्रक है आपका डाइन भी। ये आपको सारे पॉइंट जो बोल रही हूँ बहुत ही अच्छे से ध्यान में आपको रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पैडागॉजी का है, which of the following is not. ये नॉट वाले क्वेश्चन पैडागॉजी में बहुत आए हैं तो ध्यान रखेंगे, ठीक है। Which of the following is not a qualitative test. अब देखिए यहाँ पर पहचानेंगे कैसे, जो सबसे अलग है वही बाहर हो जाएगा। चेक लिस्ट से अगर हमें बच्चे की कोई क्वालिटी बतानी है, जैसे हमको पता करना है कि बच्चा मैथ्स में वीक है, तो हम सीधा पूछेंगे, देखेंगे कि इंग्लिश में अच्छा, हिंदी में अच्छा, डायरेक्ट डायरेक्ट चीज़ें देखेंगे। चेक लिस्ट में हम बिल्कुल बता सकते हैं, उसकी एक क्वालिटी को वहाँ पर जज कर सकते हैं। रेटिंग स्केल से भी हो सकता है, यहाँ पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो होते हैं चार में से एक, वहाँ से भी आप क्वालिटी टेस्ट कर सकते हैं। लेकिन जो क्वालिटी टेस्ट है वो ऑब्जर्वेशन से नहीं होता, निरीक्षण से नहीं होता, और तीनों में से यही ऑप्शन अलग लग रहा था, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर हो जाएगा आपका क्या answer. Next question, which of the following is an audio video video aid. मतलब ऑडियो भी है, आवाज़ भी है, वीडियो भी है, देख भी रहे हैं, तो कौन सा है? डॉक्यूमेंट्री फिल्म। सीधी सी बात है, जब कोई फिल्म दिखाई जा रही है तो उसमें ऑडियो भी है और वीडियो भी है, श्रव्य भी है और दृश्य भी है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। पेडागोजी के जो क्वेश्चन आने हैं वहाँ पर आपको थोड़ा सा बहुत ही लॉजिकली वे से सोचते हुए अपने क्वेश्चन करेंगे, घबराना बिल्कुल नहीं होगा। प्रीवियस ईयर के सारे पेडागोजी एक बार देख कर जाएं, बहुत ही हेल्प आपको वहाँ पर फिर वो वहाँ से आपको होगी। Next question, a man of mass 50 kg jump in jump to the height of 1 metre, his potential energy at the highest point is. देखिए एक क्वेश्चन काइनेटिक एनर्जी का था, यहाँ पर स्थिर ऊर्जा की बात हो रही है, पोटेंशियल एनर्जी, जिसको हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, एम जी एच से। तो फॉर्मूला पता है तो कर सकते हो। मास कितना है आपका, 50 के जी है, ठीक है, और जी की वैल्यू क्वेश्चन में रखने के लिए बोल दी 10। वैसे जी की वैल्यू कितनी होती है, याद रखेंगे 9.8 होती है। कितनी होती है, 9.8 होती है मीटर पर सेकेंड में, लेकिन यहाँ पर हम 10 रखेंगे, क्वेश्चन में 10 रखने के लिए बोला है। और आपकी हाइट कितनी है, एक है, तो इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका आंसर, 500 जूल आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो यहाँ पर बिल्कुल सही होने वाला है, ठीक है, तो ये यहाँ पर आंसर हो गया। Next question, example of fibrous root is. ये क्वेश्चन आया हुआ है तो इस बार आपसे हो सकता है फाइब्रस की जगह टैप रूट पूछ ले। देखिए दो तरह की जड़ें होती हैं, एक अपस्थानिक जिसे हम रेशेदार जड़ें बोलते हैं या फाइब्रस रूट बोलते हैं, दूसरी होती हैं आपकी टैप रूट जिसे हम मूसलाधार जड़ें बोलते हैं। जो फाइब्रस रूट होती हैं बेसिकली उसमें गुच्छे देखने को मिलते हैं, जैसे आपने कभी घास का पौधा हटाया होगा तो घास का गुच्छा देखने को मिलता है, गेहूं का पौधा हटाया होगा तो उसमें गुच्छे देखने को मिलते हैं, तो वो आपकी फाइब्रस रूट है। ऐसी ही फाइब्रस रूट हमको मक्का में भी देखने को मिलती है, तो यहाँ पर आंसर तो मेज़ है। बाकी टैप रूट क्या होता है? जैसे गाजर में देखा होगा एक मुख्य जड़ है, है ना, उसमें छोटे छोटे इस तरह से धागे अलग अलग निकले हुए होते हैं, तो वो आपकी टैप रूट होती है, मूसलाधार जड़ होती है, जो कैरेट में होगी, ग्राम में होगी, मस्टर्ड में होगी। तो यहाँ पर जो आंसर है वो आपका मेज़ होगा, मक्का होगा। तो टैप रूट और फाइब्रस रूट क्या है ये मैंने आपको अच्छे से बताया। घास वगैरह का पौधा, बैम्बू का पौधा, बनाना का पौधा, ये सब क्या है, ये सब फाइब्रस रूट ही हैं। आपको गेहूँ का पौधा, ये सब फाइब्रस रूट के ही एग्जाम्पल हैं। बाकी मस्टर्ड, ग्राम और कैरेट, ये मूली, ये सब जो है वो टैप रूट के उदाहरण हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है oxidation is a process which involve, ऑक्सीकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें शामिल है क्या। एक इक्वेशन आई थी रीट में पिछली बार, तो हो सकता है वहाँ पर ऑक्सीडेशन और रिडक्शन से रिलेटेड ही वो इक्वेशन थी, तो इस बार आपसे पूछ लेगा कि ऑक्सीडेशन क्या है, तो यहाँ पर पता होना चाहिए ऑक्सीडेशन मतलब addition of oxygen, removal of hydrogen, दोनों चीज़ होती हैं ऑक्सीडेशन में। तो यहाँ पर ए और डी दोनों सही हैं। Addition of oxygen, removal of hydrogen क्या है, ऑक्सीडेशन। रिडक्शन क्या है, उसमें एडिशन ऑफ हाइड्रोजन है और रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन है। इस तरह से समझ के आपको अच्छे से बिल्कुल याद रखना है। ऑक्सीडेशन क्या है, addition of oxygen, removal of hydrogen. Reduction क्या है आपका, addition of hydrogen, removal of oxygen, ठीक है। Next question, tomato is the natural source of which acid. Simple है, इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। ये आप लास्ट टाइम पे पूरा देख कर जाइएगा किस किस में कौन सा एसिड होता है, पूरे चांसेस हैं क्वेश्चन आपको मिल जाए। एसिटिक एसिड हमको किसमें देखने को मिलता है, सिरके में। सिट्रिक एसिड हमको किसमें देखने को मिलता है, जितने भी आपके संतरा वगैरह जो खट्टे फल होते हैं वहाँ पर हमको सिट्रिक एसिड देखने को मिलता है। टार्ट्रिक एसिड हमको किसमें देखने को मिलता है, इमली में, कच्चे आम में, वहाँ पर हमको टार्ट्रिक एसिड देखने को मिलता है। और जो ऑक्सैलिक एसिड होता है वो हमको टमाटो, टमाटर में देखने को मिलता है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही है। तो सारे एसिड वगैरह जो हैं वो आप अच्छे से देख कर जाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे रिलेट करता हुआ थोड़ा सा क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल सकता है। Maximum number of electron in an orbit of atom is determined by, परमाणु की किसी कक्षा में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज्ञात करी जाती है किससे। यहाँ पर एन क्या बता रहा है, ऑर्बिट नंबर, कक्षा की संख्या। आपको बताया कक्षा कैसे होती है, के एल एम एन या फिर वन टू थ्री। तो पहली कक्षा है तो एन की वैल्यू क्या होगी, वन होगी। और यहाँ के लिए जो फॉर्मूला होता है, अगर आपको बताना है कि किसी कक्षा में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन पर निगेटिव चार्ज होता है, वही घूमते हैं एटम के, एटम में जितने भी नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन वो उसमें घूमते रहेंगे, ठीक है। मेटल में होते हैं, बेसिकली नॉन मेटल में नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते, इसलिए वो बिजली के कंडक्टर भी नहीं होते, क्योंकि वहाँ पर फ्री इलेक्ट्रॉन चाहिए होते हैं। वो एक अलग पॉइंट हो गया। लेकिन यहाँ पर आप फॉर्मूला याद रखेंगे टू एन स्क्वायर। तो जितना भी ऑर्बिट पूछे, जो भी कक्षा पूछे, जैसे दूसरी कक्षा है तो दूसरी कक्षा में दो का स्क्वायर कर देंगे, कितना हो जाएगा चार, और चार दूनी आठ। तो वहाँ पर नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स आपको कितने मिलेंगे, वो मिल जाएंगे आपको मैक्सिमम। वहाँ पर कितने हो सकते हैं, आठ हो सकते हैं। एक पॉइंट और आपको याद रखना है, तो यहाँ पर तो आंसर ऑप्शन भी है। नेक्स्ट पॉइंट जो आपको याद रखना है वो ये याद रखना है, सपोज कोई भी एलिमेंट दिया, उसके नीचे यहाँ पर क्या होता है, एटॉमिक नंबर होता है, और उसके ऊपर क्या होता है, उसका एटॉमिक मास होता है। एटॉमिक नंबर को परमाणु संख्या और एटॉमिक मास को परमाणु द्रव्यमान बोलते हैं। यहाँ पर जब भी नीचे जो भी लिखा हो याद रखेंगे वो नंबर ऑफ उसका क्या है, एटॉमिक नंबर है, परमाणु संख्या है। और किसी भी एटम की जो भी, सॉरी एटम बोल रहे हैं, किसी भी, अम, किसी भी तत्व की, किसी भी एलिमेंट की जो परमाणु संख्या होती है वही बताती है उसमें क्या कि कितने नंबर ऑफ उसमें इलेक्ट्रॉन है और प्रोटॉन है। तो number of electron is equal to number of proton, और वो कितने होते हैं, किसके बराबर होते हैं, एटॉमिक नंबर के, परमाणु संख्या के। तो अगर किसी तत्व की परमाणु संख्या दी है, सपोज आठ दी है, तो उसका जो एटॉमिक, जो उसकी नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन उसमें होंगे वो आठ ही होंगे। और एटॉमिक मास जो होता है, जो ऊपर दिया हुआ होता है, वो किसका कॉम्बिनेशन होता है, वो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का कॉम्बिनेशन होता है। याद रखेंगे atomic mass is the sum of neutron और प्रोटॉन, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन में इलेक्ट्रॉन पता है तो आपको प्रोटॉन पता है, और आपको एटॉमिक मास दे देगा तो वहाँ से आप न्यूट्रॉन बता सकते हैं। तो इस तरह से इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन आपसे पूछ सकता है किसी भी तत्व में, तो आपको पता होना चाहिए। पूरा मैंने आपको कॉन्सेप्ट यहाँ पर समझा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूरा चांसेस है कि ग्रीन हाउस गैस से आपको ग्रीन हाउस इफेक्ट से क्वेश्चन देखने को मिल जाए, बार बार पूछा गया है रीट में। The gases present in the atmosphere that cause green house effect are, वायुमंडल में उपस्थित गैसों में जो पौधाघर प्रभाव का कारण है वो हमको बतानी है। चार इंपॉर्टेंट गैसेज होती हैं जो आपको याद रखनी है। एक तो मीथेन होती है सी एच फोर, एक आपका वाटर वेपर भी होता है, ठीक है, जलवाष्प भी होता है, और तीसरा आपका कार्बन डाइऑक्साइड भी होता है, और एक आपका नाइट्रस ऑक्साइड भी होता है। तो ये चार गैसेज होती हैं जो ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए जिम्मेदार होती हैं। चारों गैसेज का नाम याद रखेंगे, carbon dioxide, methane, water vapour और नाइट्रस ऑक्साइड। तो यहाँ पर चौथा ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही होगा। बाकी सारे ऑप्शंस में देखेंगे ऑक्सीजन बिल्कुल नहीं होती, यहाँ पर भी ऑक्सीजन है, ये भी बाहर, सल्फर डाइऑक्साइड भी नहीं होती, ये तो आपकी एसिड रेन में होती है। तो यहाँ पर जो आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर फोर है। बाकी याद रखेंगे नाइट्रस ऑक्साइड भी ग्रीन हाउस इफेक्ट गैस में ही आती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है। थर्टी क्वेश्चन, ठीक है, यहाँ पर पूछ सकता है इस बार आपसे, जैसे क्वेश्चन में पूछा गया था पिछली बार कि सत्ताईस K G weight is equivalent to, सत्ताईस के जी का जो वेट है वो किसके इक्विवेलेंट है। पहली बात, वेट जो है, वेट की अगर कभी मात्रक पूछ ले तो याद रखिएगा वेट का मात्रक जो है न्यूटन भी होता है। मास और वेट में यही डिफरेंस होता है, मास कभी चेंज नहीं होता। मास अगर आपका धरती पर जो है वही मास जो है आपका मून पर होगा, लेकिन वेट चेंज होता है। वेट अगर आपका मैं कहूँ यहाँ साठ के जी है तो मून पर आपका वेट जो है वो उसका एक बटा छः होगा, मतलब दस के जी वहाँ पर हो जाएगा। तो वेट और मास में यही अंतर होता है, वेट चेंज होता है लेकिन मास जो है वो तो हमेशा बॉडी का स्ट्रक्चर है, तो वो तो हमेशा सेम ही रहेगा, चाहे आप यहाँ रहो चाहे आप मून पे चले जाओ, कहीं भी चले जाओ, मास चेंज नहीं होता, वेट चेंज होता है। और वेट का एक मात्रक न्यूटन भी होता है। और याद रखेंगे एक के जी की जब हम न्यूटन में बात कर रहे होते हैं तो वो नाइन पॉइंट एट न्यूटन के बराबर होता है। कितने के? नाइन पॉइंट एट न्यूटन। याद रखिएगा, पूछ सकता है एग्जाम में। ये सत्ताईस के जी की बात कर रहे हैं तो, तो, तो सत्ताईस की गुणा किससे होगी? नाइन पॉइंट एट से होगी। और जब आप इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको ऑप्शन नंबर सी मिल जाएगा। तो यहाँ पर आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी होगा। एक क्वेश्चन और एक्स्ट्रा में ऐड किया।
Noise intensity greater than is painful to human human body. कितने डेसिबल की अगर आप साउंड सुनते हैं तो वो पेनफुल है ह्यूमन के लिए, तो लगभग अस्सी डेसिबल से ऊपर की साउंड अगर आप सुनते हैं तो वो मनुष्य के कानों के लिए अच्छी नहीं होती। तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही है, ये आप अच्छे से याद रखेंगे। या बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से याद रखनी है। देखिए यहाँ पर मैंने कंप्यूटर से और सोलर सिस्टम से क्वेश्चन ऐड नहीं किया, लेकिन याद रखेंगे एक क्वेश्चन कंप्यूटर से आना आना है और एक क्वेश्चन सोलर सिस्टम से आना है। बहुत ईजी क्वेश्चन आए हैं और इस बार भी ईजी आएगा। आई बटन में लिंक मिल जाएगा, या आप टॉपिक सीरीज में जाकर अभी तक सोलर सिस्टम नहीं देखा वो अगर देख लेते हैं तो हो ही नहीं सकता एक क्वेश्चन जो सोलर सिस्टम से आए वो आपका गलत हो जाए। कंप्यूटर में सिंपल रीड की बुक में से कंप्यूटर का चैप्टर पढ़ लें, ठीक है, उसको पढ़ लेंगे तो वहाँ से जो एक क्वेश्चन आना है कंप्यूटर का वो भी क्लियर हो जाएगा। तो याद रखेंगे एक क्वेश्चन कंप्यूटर और एक क्वेश्चन सोलर सिस्टम से आपको देखने को मिलेगा रीट के एग्जाम में। तो ये लास्ट टाइम में मैंने आपको एक मॉडल पेपर कराया, पूरा पिछले साल का जो जितने भी पेपर आए हैं उनको थोड़ा रिलेट करते हुए अदर क्वेश्चन क्या बन सकते हैं वो मैंने आपको बताए। तो ये मॉडल पेपर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपको बहुत सारी नॉलेज मिली, एक कॉन्फिडेंस आपके अंदर आया होगा। देखिए ये नहीं कि भारी क्वेश्चन रखने हैं, ठीक है, कॉन्फिडेंस कैसे आया जब हमने सारे क्वेश्चन देखो समझे, है ना, आपको रियलाइज़ हुआ कि पेपर इतना भी टफ नहीं है, ठीक है। तो हमको लेवल सही रखना है, तैयारी हमारी हो चुकी है, अब घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, मेहनत आपने कर ली है, बस अपना कॉन्फिडेंस, अपनी रणनीति बनाएँ और फॉलो करें, क्या आपको देखना है क्या नहीं देखना, इस मॉडल पेपर से आपने क्या सीखा, क्या कमी आपकी रह गई जो आपको करनी है, अपने पर भरोसा रखें और मेहनत करते रहें। मेहनत अच्छी करी है तो रिजल्ट भी आपको अच्छा मिलेगा। मेरी तरफ से एग्जाम के लिए ऑल the best है, बहुत ही बढ़िया से आप अपना पेपर करके आए। मेरी तरफ से तो यही आशीर्वाद है सभी बच्चों के लिए कि सभी बहुत बढ़िया पेपर करें अगर आपने मेहनत की है तो, ठीक है। मेहनत की है तभी है आशीर्वाद, अगर मेहनत नहीं की है तो भैया कुछ नहीं हो सकता फिर। तो मेहनत भी बहुत ज़रूरी है, सफलता तभी है जब मेहनत है। तो इतना ही सब कुछ था, ऑल द बेस्ट मेरी तरफ से। बहुत बढ़िया पेपर करके आना है आपको रीट में, अपनी कमियों को पहचानें, वीडियो से जुड़े रहना है आगे के लिए जो सीटेट की तैयारी होगी आपकी। और चैनल अच्छा लगता है तो प्लीज़ उसको क्या करते हैं दूसरों को भी बताएं, है ना, वीडियो को शेयर कर दिया करें, लाइक करें और इसी तरह जुड़े रहें। Thank you.